इसके पहले हम लोगों ने जोड़ घटाना को पढ़ लिया था। आज जो हम लोग पढ़ने जा रहे हैं वो है गुणा, क्योंकि आपको पता है कि सिलेबस के अकॉर्डिंग हम लोग पढ़ रहे हैं और सिलेबस में जोड़ घटाना गुणा भाग दिया गया है। यह वीडियो गणित की जो है आपके यूपी टेट और CTET दोनों के लिए महत्वपूर्ण है, क्योंकि हम बेसिक से पूरी गणित पढ़ा रहे हैं। आइए आगे हम देखते हैं आज का जो टॉपिक है हमारा गुणा। तो गुणा बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, क्योंकि यह टॉपिक काफ़ी सरल है, इसीलिए कुछ बहुत सारे लोग को आ भी रहा होगा, लेकिन बहुत सारे इसके ऐसे टर्म्स एंड कंडीशन है, बहुत सारी छोटी छोटी ऐसी बारीकियाँ हैं जिन्हें हमें लास्ट तक अंत तक देखना होगा ताकि हर एक कॉन्सेप्ट पूरी तरह से क्लियर हो सके। वास्तव में गुणा करना तो आप सभी को आता होगा, लेकिन गुणा में भी बहुत सारे ऐसे प्रश्न बन सकते हैं और बने भी हैं, खासकर CTET और यूपी टेट की परीक्षाओं में। तो चलिए वीडियो अंत तक देखिएगा और आइए हम लोग पढ़ते हैं गुणा। गुणा को कहते हैं मल्टीप्लिकेशन, जैसा कि आपको भी विधि तो होगा, पता होगा। गुणा का अर्थ होता है बार बार जोड़ना, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न, क्योंकि CTET में इस तरह के शिक्षण प्रश्न पूछे जा चुके हैं गुणा की परिभाषा के रूप में। अगर आपने प्रीवियस ईयर का पेपर सॉल्व किया होगा आपको याद होगा। माने गुणा का अर्थ है बार बार जोड़ना। फिर हम आगे देखते हैं, यदि किसी भी संख्या को हम जीरो से गुणा करते हैं तो उसका मान सदैव शून्य प्राप्त होता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट, यदि किसी भी संख्या को हम शून्य से गुणा करते हैं तो हमें सदैव शून्य ही प्राप्त होता है, हमेशा जीरो ही प्राप्त होता है। आगे हम देखते हैं, दो संख्याओं के गुणा से जिससे गुणा करना हो उसके दो भाग जिनका हमें योगफल वही संख्या बनती हो, प्रत्येक भाग से गुणा करके अभिष्ट संख्या प्राप्त की जा सकती है। मतलब जैसे हमने यहाँ देखा कि दो संख्याओं के गुणा, जैसे यहाँ पे देखिए बीस गुणे ग्यारह यहाँ पे दिया गया है, दो संख्याओं को गुणा करना उसके दो भाग करें, जैसे बीस गुणे ग्यारह है तो ग्यारह को हम लिख सकते हैं बीस गुणे एक बार दस, फिर प्लस का निशान लगाएंगे, फिर बीस गुणे एक, इन दोनों को जब जोड़ देंगे तो दोनों का गुणनफल जो है बराबर प्राप्त होगा। वही कह रहा है यदि किसी दो संख्याओं में गुणा करना हो तो उसके दो भागों का गुणा करके जिसका वो योगफल बनता है वही क्या होगा, गुण उसका गुणनफल प्राप्त होगा। ठीक है, तो यहाँ पे जैसा कि दिया गया आपने देखा कि 20 गुणे ग्यारह को हमने लिखा 20 कोष्टक में 10 प्लस एक, अर्थात इसका जो मान होगा गुणनफल में कोई परिवर्तन नहीं होगा। ठीक है, बाद में आगे चलकर देखेंगे लास्ट में, इसके बाद और भी वीडियो जब भी पढ़नी है तो वहाँ पे हम देखेंगे ये किस प्रकार से होता है, इसके कौन-कौन से और नियम हैं। चलिए आगे देखते हैं हम लोग। आगे हमने देखा कि पंद्रह से दस में गुणा किया जाए तो क्या होगा, गुणनफल प्राप्त होगा। ये आपको पहले से पता है कि दो अंक का गुणा कैसे करते हैं। देख रहे हैं यहाँ पे दो अंक का गुणा के बारे में यहाँ पे जिक्र किया गया है। पहले अंक का गुणा कर लेते हैं, किसी संख्या में जीरो गुणा करते हैं जीरो मान आता है, एक स्थान छोड़ देते हैं, ये सारी बातें आपको पहले से पता होंगी। फिर तीन अंक का गुणा भी उसी तरह से करते हैं। तीन अंक का गुणा करते समय एक बात का ध्यान देना होगा कि पहले हम एक लास्ट इकाई का अंक करेंगे, फिर दहाई का अंक का सब में करेंगे, फिर सैकड़े से सभी पदों में गुणा करेंगे। और पहली बार गुणा करेंगे पूरा लिखेंगे, दूसरी बार एक अंक छोड़ देंगे दाईं तरफ से, फिर दूसरे अंक का तीसरे अंक का करेंगे तो दो अंक छोड़ देंगे। देख रहे हैं आप, इसी क्रम में बढ़ते जाएंगे। बाद में जो प्राप्त होगा उनका योगफल जो होगा वही क्या होगा, उसका गुणनफल होगा। बाकी गुणा के टर्म्स एंड कंडीशन हम लास्ट में देख लेते हैं और साथ ही साथ इस अध्याय को आज ख़त्म करने के बाद फिर इसके बाद हम लोग संख्या पद्धति जब पढ़ना शुरू करेंगे उसके बाद एक बार और हम इनके बारे में पढ़ेंगे। जब हम परिमेय और अपरिमेय पढ़ना होगा तो वहाँ पे इसको एकदम विधिवत तरीके से पढ़ लेंगे, हर एक बारीकियों को दोबारा पढ़ेंगे, क्योंकि इस बार CTET में देखा आपने यहाँ से एक प्रश्न पूछा गया था। अगला जो हमें पढ़ना है वो है भाग। भाग आप पहले से जानते हैं भाग क्या है, तभी हम लोग इसको देख लेते हैं। जिस संख्या को भाग दिया जाता है उसे भाज्य कहते हैं, ठीक है। जिस संख्या को भाग दिया जाता है उसे क्या कहते हैं, भाज्य। जैसे इसमें क्या है, अगर नीचे दिए गए संख्या में भाज्य है आपका सात हज़ार आठ सौ पंचानवे, जिसका भाग दिया जाता है उसे हम भाजक कहते हैं। भाजक माने ये देखिए इसमें ट्वेंटी थ्री है, क्या है, भाजक। जिस संख्या से भाग दिया जाता है उसे भाजक कहते हैं। भाग देने पे जो प्राप्त होता है उसे क्या कहते हैं, भागफल। देख रहे हैं तीन सौ तिरालीस क्या है यहाँ पे, भागफल है। फिर शेषफल, जिसे भाग देने के बाद जो लास्ट में प्राप्त होता है उसे क्या कहते हैं, शेषफल। जैसे यहाँ पे शेषफल क्या है, छः है। इस प्रकार हमने यहाँ देखा कि ऊपर दिए गए जो प्रश्न था उसका जो भागफल था तीन सौ तिरालीस और शेषफल कितना हुआ, छः हुआ, और भाज्य जो था उसका वो सात हज़ार आठ सौ पंचानवे हुआ और भाजक तेईस था और भागफल ऊपर दिख ही रहा है, ठीक। तो हम ये जानते हैं इसका एक फार्मूला जिसे एल्गोरिथम का प्रमेय कहते हैं, ऊपर दिया गया है कि भाज्य बराबर भाज्य गुणे भागफल प्लस शेषफल है, ठीक है। आप इसे देख लीजिएगा, पूरा तैयार कर लीजिएगा। इस वीडियो को सभी साथियों को अपने शेयर कर दीजिएगा। इसकी पीडीएफ के लिए आप टेलीग्राम ऐप इंस्टॉल करिएगा, सर्च करिएगा दुर्गेश सर बिना स्पेस दिए, और वहाँ से आप इसे इंस्टॉल भी कर सकते हैं। ये पीडीएफ आपको प्राप्त हो जाएगा। आगे देखते हैं कि आ, भाग क्रिया से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तत्व, इस महत्वपूर्ण तत्व को एक बार आप दोहरा लेंगे तो आपके लिए बहुत ही आ, जो आगे की समस्याएं वो सुलझ जाएंगी और गणित के लिए ये बहुत ही ज़रूरी इस अध्याय को पढ़ना। तो यहाँ पे हम देखेंगे पहला पॉइंट, एक नंबर एक देखेंगे, इसको की पॉइंट है, इसे एकदम रट्टा मार दीजिएगा। जब किसी पूर्ण संख्या से किसी दूसरी छोटी शून्य के छोड़कर पूर्ण संख्या से भाग दिया जाता है तो भागफल एक पूर्ण संख्या प्राप्त होती हो सकती है और नहीं भी। मतलब जब किसी पूर्ण संख्या को दूसरी छोटी पूर्ण संख्या से भाग दिया जाता है तो भागफल एक पूर्ण संख्या हो सकती है और नहीं भी हो सकती है। आइए इसके बारे में देखते हैं कैसे। लेकिन शून्य को छोड़कर याद रखिएगा, आठ में हमने दो से भाग दिया, क्या प्राप्त होगा, चार, एक पूर्ण संख्या है। सात में तीन से भाग दिया, दो बार भागफल है और एक शेष है। फिर दूसरा तीन में पाँच से भाग दिया तो दशमलव में ले गए, वैसे तो एक बार नहीं जाएगा एक बार भी, तो जीरो दशमलव छः होगा। मतलब एक पूर्ण संख्या प्राप्त हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती है। मतलब जब किसी एक पूर्ण संख्या से दूसरी पूर्ण संख्या में भाग दिया जाता है तो भागफल पूर्ण संख्या प्राप्त हो भी सकती है, नहीं भी हो सकती है, शून्य को छोड़कर।
आगे देखते हैं हम लोग, ये पॉइंट क्लियर हुआ, इसको याद कर लीजिएगा, रट्टा मार दीजिएगा। पॉइंट नंबर टू, भाग घटाव की क्रिया की पुनरावृत्ति है। मोस्ट इंपॉर्टेंट, भाग घटाव की क्रिया की पुनरावृत्ति है, जैसे यहाँ पे दिया गया है। इसे पंद्रह में से पाँच को तीन बार घटाने पर जीरो प्राप्त होता है, अर्थात पंद्रह में पाँच से भाग देने पे तीन प्राप्त होता है। वैसे यहाँ पे देखिए पंद्रह में से पाँच गया दस, दस में से पाँच गया पाँच, पाँच में से पाँच गया जीरो, अर्थात एक बार, दो बार, तीन बार। पहले ही हमने देख लिया था कि बार बार जो घटाने की प्रक्रिया होती है उसे क्या कहते हैं हम, भाग कहते हैं। तो यहाँ से देखा हमने कि किस प्रकार बार बार घटाया गया। आगे देखेंगे हम लोग कि जितनी बार घटाने की क्रिया होती है उसे भागफल, जितनी बार घटाने की क्रिया होती है उसे हम क्या कहते हैं, भागफल। ऊपर तीन बार घटाने की प्रक्रिया हुई थी इसलिए उसका भागफल तीन होगा। अगला पॉइंट, ये भी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से प्रश्न आ चुके हैं आपके टेट में। जीरो, जरूरी नहीं कि उत्तर प्रदेश टेट में ही आए हो। जीरो को किसी संख्या से घटाने पर शून्य को नहीं प्राप्त किया जा सकता, चाहे जितनी बार घटाए। जैसे आठ में से जीरो घटाएंगे फिर आठ, माने किसी भी संख्या में से जीरो को चाहे जितनी बार घटाएं कभी भी शून्य प्राप्त नहीं होगा, चाहे जितनी बार आप घटाते जाए। आठ में जीरो गया आठ, फिर आठ में जीरो गया आठ, दो बार तीन बार, मतलब चाहे जितनी बार घटा ले कभी शून्य प्राप्त नहीं होगा। फिर आगे हमने देखा कि जब अर्थात हमें कह सकते हैं जीरो द्वारा भाग क्रिया को वर्णित नहीं किया, मतलब जीरो द्वारा भाग क्रिया को वर्णित नहीं किया जा सकता, मोस्ट इंपॉर्टेंट। अब तीसरा है भाग गुणा की प्रक्रिया के विपरीत है। जैसा कि हमें जानते हैं भाग गुणा के प्रक्रिया के ठीक विपरीत है, ठीक है। इसको देख लेते हैं हम लोग। तो यहाँ पे हमने देखा कि भाग गुणा क्रिया के विपरीत होता है, ठीक, कॉन्सेप्ट क्लियर है। इसके लिए जैसे आठ को दो से भाग दे कितना आया चार, इसका ठीक विपरीत अगर हम चार में दो से गुणा करें कितना प्राप्त हो जाएगा आठ। फिर यहाँ हमने देखा तीस में छः से भाग दिया पाँच और यही पाँच गुणा हमने क्या किया छः में किया तीस। तो हमने ये देखा कि भाग गुणा के प्रक्रिया का ठीक विपरीत होता है। ये सभी वन लाइनर प्रश्नोत्तरी है, बहुत हल्के में मत लीजिएगा कि नहीं हमें जोड़ घटाना गुणा भाग आता है तो हम कर लेंगे। जब परीक्षा में प्रश्न आते हैं एक तो मनोवैज्ञानिक दबाव, फिर ऊपर से इस तरह से, तो वहाँ पे दिक्कत हो सकती है आपको, ठीक है। ये वीडियो आपको हमारे यूट्यूब चैनल पर मिल जाएगा E-Learning With Durgesh, और साथ ही साथ आप इस वीडियो को हमारे Facebook page E-Learning With Durgesh से भी प्राप्त कर सकते हैं। और आगे भी अभी हम देखेंगे, आगे देखते हैं। और ऑनलाइन क्लास के लिए आप six three zero six three double four three six seven पर कॉल करके ऑनलाइन क्लास, नोट्स सभी चीज़ें आपको उपलब्ध है, प्रैक्टिस सेट, ठीक है। अगर आप ऑनलाइन क्लास ज्वाइन करना चाहते हैं तो आपका मोस्ट वेलकम है। फिर हम आगे देखेंगे, इस वीडियो को शेयर भी कर दीजिए अगर हो सके तो। हमने देखा जैसे दो गुणे एक है तो दो आया, फिर दो भाग एक करेंगे दो, मतलब हमने ये देखा कि भाग का विपरीत गुणा और गुणा के विपरीत भाग है। अतः हम ये कह सकते हैं ए एक पूर्ण संख्या है, तब ए में अगर एक से भाग दिया जाए तो क्या होगा, सदैव वही संख्या प्राप्त होगी। जैसा कि अभी हम यहाँ देख रहे हैं ऊपर कि जब की संख्या, जब किसी पूर्ण संख्या किसी सं, किसी उसी संख्या से भाग दिया जाता है तो भागफल एक होता है। याद रखिएगा, जब किसी भी पूर्ण संख्या से उसी पूर्ण संख्या से भाग दिया जाए तो भागफल सदैव एक प्राप्त होता है, और अगर हम एक से भाग देते हैं तो भागफल वही संख्या प्राप्त होती है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, आगे बढ़ा जाए, चलिए आगे देखते हैं हम लोग कि जब इस पूर्ण संख्या को किसी, जब किसी पूर्ण संख्या को उसी संख्या से भाग दिया तो भागफल एक प्राप्त होता है। जैसे यहाँ पे एग्जाम्पल में दिया गया है, यहाँ पे देख रहे हैं आप लोग कि एक एक पूर्ण संख्या है, जीरो को छोड़कर अगर हम संख्या से उसी संख्या से भाग देंगे तो समस्या क्या होगी, एक प्राप्त होगा। आगे देखते हैं हम लोग, जीरो को किसी पूर्ण संख्या से भाग देने पर भागफल सदैव जीरो प्राप्त होता है। जीरो किसी संख्या से, जीरो को किसी भी पूर्ण संख्या से भाग देने पर अथवा गुणा करने पर सदैव जीरो प्राप्त होता है। जैसे यहाँ पे देखें, जीरो में सिक्स से भाग दिया जीरो, जीरो में टेन से भाग दिया जीरो, जीरो में एक सौ पंद्रह भाग दिया जीरो, माने जीरो को किसी पूर्ण संख्या में भाग देने पर भागफल सदैव शून्य प्राप्त होता है। आगे देखते हैं हम लोग, कुछ महत्वपूर्ण उदाहरण है। जैसे यहाँ पे उनसठ हजार छह सौ इकहत्तर को किसी संख्या से भाग देने पर भागफल इकतीस सौ चालीस तथा शेषफल ग्यारह प्राप्त होता है, तो वह संख्या या भाजक क्या है। तो हम इसके लिए अगर आप नियम हम ऊपर देखा था एल्गोरिथम प्रमेय कि भाज्य बराबर भाजक गुणे भागफल धन शेषफल, तो वही तरीका यहाँ पे लगाया गया, लेकिन इसको शॉर्ट में लिख दिया गया है कि भाजक बराबर, क्योंकि जैसे ऊपर हम आपको दिखा दें, आ, सेम यही रूल है, यहीं पे है। देखिए यहाँ पे क्या है, भाज्य है तो यहाँ पे भागफल प्लस शेषफल है, तो भाज्य निकालना है तो क्या करेंगे, शेषफल इधर प्लस इधर ला के दिए तो माइनस, यहाँ पे देखिए शेषफल प्लस इधर ला दिए माइनस, और इधर भागफल गुणे में इधर आएगा तो बटे में, बस यही यही किया है यहाँ पे। यहाँ पे क्या किया है, उसी रूल को यहाँ पे फॉलो कर दिया है। तो यहाँ पर उसने कुछ नहीं किया है, भाजक बराबर भाज्य माइनस शेषफल बटे भागफल, तो यहाँ वही प्रक्रिया कर दिया है। तो आप भाज्य कितना था, उनसठ हज़ार छः सौ इकहत्तर में से शेषफल ग्यारह, भागफल घटा दिया, इस प्रकार कितना प्राप्त हुआ भाग देने पर उन्नीस प्राप्त हुआ। ठीक है, तो इस प्रकार जो भाजक है क्या है, उन्नीस है, भाजक कितना है, उन्नीस है। कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ? चाहे उसको भी आराम एक पूरा क्रम रख के भी घटा सकते हैं या तो इस नियम से भी घटा सकते हैं, जो आपको सरल लगे उस नियम से आप घटा सकते हैं। ठीक है, आगे देखते हैं हम लोग। अब जैसे एक प्रश्न दिया गया है कि यदि बहत्तर दर्जन कलम का मूल्य तीन हज़ार चार सौ छप्पन रुपये हो तो एक दर्जन कलम का मूल्य क्या होगा? तो देखिए, जब दर्जन कलम का मूल्य दिया इतने रुपए हो तो एक दर्जन का मूल्य पूछा है, ज़्यादा के देकर जब कम पूछता है तो भागफल होता है। यह ऐकिक नियम भी आपके एक अध्याय में जुड़ा हुआ है, तो यह ऐकिक नियम की विधि से भी आप इसे आसानी से लगा सकते हैं। तो अगर ऐकिक नियम से लगाना है तो ऐकिक नियम से लगाइए, ऐसे लगाना है तो इस विधि से भी आप लगा सकते हैं। ठीक है, जैसे यहाँ पे दिया है चौंतीस हज़ार तीन हज़ार चार सौ छप्पन में बहत्तर भाग दिया तो अड़तालीस आया। इस प्रकार आपका उत्तर क्या होगा, अड़तालीस। तो एक दर्जन कलम का मूल्य कितना होगा, अड़तालीस रुपये होगा। ठीक, आगे देखते हैं हम लोग। फिर दिया है कि अठहत्तर हज़ार छः सौ इक्यावन में से कम से कम क्या घटाया जाए कि प्राप्त संख्या सत्रह से पूर्णतः विभाज्य हो जाए। तो क्या घटाया जाए, ध्यान रखिएगा, अगर यह प्रश्न पूछ दिया जाए कि पंद्रह में सात से भाग दिया जाए और उसमें से क्या घटा दिया जाए, या पंद्रह में से कम से कम क्या घटाया जाए वह सात से विभाजित हो जाए, तो हम जानते हैं सात दूना चौदह, अगर एक घटा देंगे तो बार बार जैसे यही है पंद्रह में अगर सात से हम भाग देंगे तो एक शेष बचेगा, अगर वही एक घटा देते हैं तो क्या होगा, जब भी चौदह आएगा, चौदह जब जब भाग देंगे विभाजित हो जाएगा। सेम कंडीशन है ये, भागफल देंगे जो शेष फल आएगा वही उसका उत्तर होगा। तो यहाँ क्या करेंगे, संख्या सत्रह से भाग देंगे तो यहाँ पे क्या आया, यहाँ पे आपका शेषफल नौ आया। तो अगर इसी नौ को इसमें से घटा देंगे तो जो संख्या जब जब भी भाग देंगे इसको, अगर यहाँ पे नौ ना होता, माने अठहत्तर हजार छः सौ इक्यावन में से अगर हम नौ घटा देंगे तो जो भी प्राप्त संख्या होगी सत्रह से विभाज्य होगी, क्योंकि जो शेष बचता वही नहीं घटा देंगे तो क्या होगा, जो भी संख्या प्राप्त होगी आएगी वो भाग देने पर पूरी तरह विभाजित हो जाएगी। ठीक है, कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ? एक बार आप सॉल्व कर लीजिएगा इसे लगा के आराम से। थोड़ा सा समय कम होने की वजह से थोड़ी सी तेज गति से हम पढ़ा रहे हैं। अभी जोड़ घटाना को मिक्स करके एक बार पढ़ लेते हैं, क्योंकि जोड़ घटाना इसके पहले हम लोगों ने पढ़ा था, आज फिर ये पढ़ लेते हैं। इसके बाद हम लोग आसानी के साथ पढ़ेंगे। चलिए यहाँ पे पढ़ लेते हैं जोड़ घटाव से संबंधित प्रश्न। यहाँ पे दिया गया, देखिए सामने आपके प्रश्न दिया गया है कि इन दोनों को यहाँ जोड़ना, इसको घटाना है, कुछ नहीं करना, इन दोनों का योग निकाल दिए, जितना इसमें से घटा दिए आपको जो प्राप्त उत्तर है वो आंसर हो गया। ठीक, अब कुछ लोग कहेंगे सर इतने हल्के प्रश्न नहीं आते। भैया हम एक क्रम से पढ़ा रहे हैं, थोड़ा सा लेवल अभी कम है, फिर लेवल आगे चल के बढ़ा देंगे क्योंकि हमें पूरा पढ़ना है। फिर आगे भी दिया है तीनों को, देखिए यहाँ पे योग करना है तो क्या करेंगे, नौ सौ पैंतालीस प्लस एक सौ पचपन सौ, क्या करेंगे इसको हम योग कर देंगे तो उत्तर कितना होगा, एक हज़ार दो सौ या बारह सौ। ठीक है, आगे आते हैं थर्ड प्रश्न पे। यहाँ पे देखिए योग करना था, योग कर दिया गया है। यहाँ पे देखिए ये प्रश्न थोड़ा सा आपको उलझा सकता है, लेकिन इतना भी नहीं उलझाएगा। इसमें से इसको घटाना है, इसमें से इसको घटाना है। इस दशा में अभ्यर्थी बड़ा परेशान हो जाते हैं, सर कैसे किया जाए। कुछ नहीं करना है, एकदम आसान तरीका है। पहले बड़े में से इस पद को घटा लिया, जैसे यहाँ पे देखिए घटा दिया है, फिर जितना आएगा इसमें घटा दीजिए। या तो हम ये जानते हैं समान पद आपस में जोड़े जाते हैं, इन दोनों माइनस को आपस में जोड़ दीजिए। देखिए ये दोनों माइनस हैं, इन दोनों पद को आपस में जोड़ दीजिए।
आठ हज़ार सात सौ उनतीस और तीन हज़ार नौ सौ छियानवे, दोनों को जोड़ दीजिए, जितना प्राप्त होगा वो बारह हज़ार नौ सौ इक्यासी में से घटा दिए। जैसे यहाँ पे किया गया, लेकिन दोनों को जोड़कर अब बड़ी संख्या में से घटा दिया गया, क्योंकि हमें जानते हैं आ, समान चिन्ह आपस में जुड़े जाते हैं और जब आ, पद समान हो चिन्ह विपरीत हो तो बड़े पद में से छोटे पद को घटाकर बड़े पद का चिन्ह रखते हैं। तो क्या करेंगे, इस विधि से भी लगा सकते हैं या तो इसमें से इसको घटाएं, जितना आएगा इसमें से इसको घटा दें, दोनों विधि से आपके उत्तर प्राप्त हो जाएंगे। आगे आते हैं, आगे सेम प्रश्न है, इसी तरीके से आपको लगाना है क्योंकि धीरे धीरे लेवल आपका बढ़ा रहे हैं, तो उम्मीद करते हैं ये आपको समझ में आ गया होगा। फिर आते हैं गुणा संबंधित महत्वपूर्ण सूत्र। इन सूत्र को पढ़ लीजिए क्योंकि परीक्षा के दृष्टिकोण से ये ज़्यादा महत्वपूर्ण है। जैसे यहाँ पे दिया गया है यदि ए और बी दो पूर्ण संख्या है, यदि ए और बी दो पूर्ण संख्या है और ए गुणे बी करने पे सी प्राप्त होता है तो सी भी एक पूर्ण संख्या है। मतलब यहाँ देखा गया है कि दो पूर्ण संख्याओं का गुणनफल सदैव पूर्ण संख्या ही होगी। कहने का मतलब एक लाइन में है कि दो पूर्ण संख्याओं का गुणनफल सदैव एक पूर्ण संख्या होगी। लिख लीजिएगा, नोट डाउन कर लीजिएगा, स्क्रीनशॉट भी जरूरत पड़े तो रख लीजिएगा तथा इसको अपने सभी ग्रुपों में अपने सभी साथियों के पास भेज दीजिएगा या शेयर भी कर दीजिएगा। आगे हम देखते हैं, जैसे यहाँ पे दिया है सात गुणे आठ, सात आठ छप्पन, दो पूर्ण संख्या थी उसका गुणनफल पूर्ण संख्या, जीरो गुणे एक जीरो प्राप्त होगा क्योंकि हमें जानते हैं यदि किसी संख्या में जीरो से गुणा करें या भाग करें तो हमेशा जीरो प्राप्त होता है, तो यहाँ पे जीरो प्राप्त हुआ तो वो भी पूर्ण संख्या है। ग्यारह गुणे बारह एक सौ बत्तीस, ये भी पूर्ण संख्या है। मतलब दो पूर्ण संख्याओं का गुणनफल सदैव पूर्ण संख्या ही प्राप्त होती है। फिर आगे देखेंगे जैसे यहाँ पे सात आठ नौ ए ये सब बारह पूर्ण संख्या जिनका गुणनफल क्रम से क्या है, यह है। मतलब ये दी गई संख्याएं पूर्ण संख्या है, इनका गुणनफल जो है वो भी एक पूर्ण संख्या है। ठीक है, आगे देखते हैं हम लोग। अगला है समान पूर्ण संख्याओं को क्रम को यदि बदल दिया जाए तो गुणनफल समान रहता है। जैसे तीन गुणे सात या सात गुणे तीन करेंगे उसका गुणनफल सदैव इक्कीस आएगा। जैसे छः गुणे आठ या आठ गुणे छः करेंगे इसका गुणनफल क्या होगा, सदैव बराबर होगा। माने किसी भी गुणा में यदि उनके क्रम को बदल दिया जाता है तो उनके गुणनफल में किसी प्रकार का कोई अंतर नहीं मिलता। ठीक, समझते चलिएगा, ये आगे भी इसको बाय नेम हम लोग पढ़ेंगे, इसे कौन सा नियम कहा जाता है। फिर आगे देखा, जैसे यहाँ पे है यदि यक्स पूर्ण संख्या है तो अगर यक्स में जीरो से गुणा करेंगे तो क्या होगा, जीरो प्राप्त होगा। जैसे यहाँ पे देखिए दिया है जीरो ही प्राप्त हुआ है। ठीक, कॉन्सेप्ट क्लियर। फिर आगे देखते हैं हम लोग, यहाँ पे छः में जीरो से गुणा किया है या जीरो में छः से उसका गुणनफल जीरो आया है। फिर हमने यहाँ देखा एक में जीरो से जीरो में एक से किया उसका गुणनफल जीरो आया है। यहाँ पे भी हम देखते हैं यदि ए बी सी तीन पूर्ण संख्या है तब, ध्यान दीजिएगा अभी आगे इसके बारे में पढ़ेंगे, तब क्या करना है यहाँ पे, तब ए गुणे बी गुणे सी कोष्टक के बाहर है, या तो ए गुणे बी गुणे सी करेंगे, इसका गुणनफल से तो ए गुणे बी गुणे सी आएगा। या कौन सा नियम है गुणनफल का, ये आप कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा, ठीक है। और आप इस वीडियो को बेहतर लगे सभी साथियों को शेयर जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि बेसिक गणित है और इसी क्रम में हम लोग एक एक क्रम करके पढ़ेंगे। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको बेहतर लग रहे होंगे। फिर आगे देखते हैं, उदाहरण से पता चलता है, जैसे ये गुणा है, इसका देखिए गुणनफल को चेंज करके दिया है। इसे वितरण का नियम कहते हैं। कौन सा नियम? वितरण का नियम कहते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट ऐसा प्रश्न आ चुका है, इसे वितरण का नियम कहा जाता है। कौन सा नियम? वितरण का नियम कहा जाता है, ठीक है। और आप देख रहे हैं यूपी टेट की शिक्षक भर्ती परीक्षा के ऑनलाइन नोट्स घर बैठे आप प्राप्त कर सकते हैं, और साथ ही साथ नोट्स साथ साथ हमारी ऑनलाइन क्लासेज भी उपलब्ध हैं आपके लिए। और जौनपुर में, वाराणसी में उपलब्ध है, मेन ब्रांच है। अगर जौनपुर के आसपास कहीं है, वाराणसी में है, तो हमारे संस्था आकर पढ़ भी सकते हैं। और ऑनलाइन क्लास ज्वाइन करना चाहते तो घर बैठे आप ऑनलाइन क्लास ज्वाइन कर सकते हैं, आपका मोस्ट वेलकम है, ठीक। और इस वीडियो को सभी साथियों को शेयर कर दीजिएगा, इसकी स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा आप लोग, और जो पेड क्लास जिन्होंने ज्वाइन किया उन्हें इसकी पीडीएफ उपलब्ध हो जाएगी जल्द से जल्द, ठीक। तो जो भी फीडबैक होगा आप कमेंट करके बताइएगा। इसके बाद हम लोग अगले वीडियो को देखेंगे। और ठीक इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को। जय हिंद, जय भारत।